हलो दोस्तो आज हम हाज ही रहें जिसके नियो टपक के साथ में रेट्रेक्टर इंडेक्स के साथ में आज इनएmaak सार्व कंसेथम करेंगे उसको फिर हम अप्लॉई करेंगे क्योंकि हर साल cant need marstal क्योंट थैफ में आता है आता है थीक है तो हम रिफ्रेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् ओम्हीं आपने पलने और फरेक्शन का etyण था है तो सेकंड लाग क्या कहता था सेकंड लाग कहता था साहिन हाइपान साइन्ट थीज़ कोल टो एन वे और एन इसाफ मीडियाम सेकेंड विप गिटरेश्प्टच को मतलब क्या होता है तो का जो फर्स्ट मीडियम जो भी मीडियम है वो नून है ठीक है यह सिस्टम है अपका ठीक है तो हम यहां बात करते हैं रफेक्टु इंडेक्स तो हमें पता है रफेक्टु इंडेक्स का मतलब क्या है हमें पता है कि जब कोई लाइट रे एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट करते हैं या तो हम scientific language की बात करें तो sign I upon sign R को ही क्या कहते है इसको अलग-अलग definition कर सकते हैं speed के डिफिटर में apparent depth और एक्टुल देप और apparent depth के relation में कर सकते हैं और फिर आपका absolute reflectiveness के relative में कर सकते हैं तो जो भी अलग-अलग है लेकिन हम यहाँ पास एक normal definition इसकी जानेंगे बस हो गया इस से जादा की बात नहीं करेंगे ठीक है तो normal definition की अगर बात करते हैं तो वो क्या चीज़ है normal definition ठीक है refractory index का मतलब होता है तो bending of light ray चीज़ी से बात bending of light ray को ही क्या कहते है power of bending of light light ray की जो bending होती है जो किसी भी medium में जाने की वो क्या कराती है medium का refractory index कराता है ठीक है किसी medium की कितनी power light को मोडने की उसकी power उस मोडने की power medium की मोडने की power को ही क्या कहता है refractory index of that medium जो medium कब कहते है तो यहाँ पासको relate करें हम क्या the ratio of speed के संधर में रलेट करेंगे, the ratio of speed of light the ratio of speed of light in first medium first medium to the speed of light in second medium the ratio of speed of light in first medium to the speed of light in the second medium is called refractive index refractive index ठीके refractive index कहते हैं इसको n is equal to kia v1 speed of light speed of light in first medium in first medium by divided by speed of light in second medium यह यह चीज़े क्या है n is speed of light in first medium divided by speed of light in second medium तो हम जानते हैं first medium में speed की light को जो denote करते हैं हम v1 से denote करते हैं और second तर तो चीज़े यह यह अई क्यों अगल खीच लेते हैं और उसके बाद एक light राइट रइनसिडेन करती आए और नॉर्मल के साथ में कुछ एंगल बनाते हुए क्यों में कुछ अंगल बनाते हुए इसडेन करती हैं आप क्लियरली बनाएगा मिट पर आपका होगा यह आई और आपको पता है अगर यह ररे मिडियम है है कि तो होती होती है जैसे इंटर के रहेगी कि su Sabbat इसकी बेडिनिंग होना इसकी कि अ गको मोलने की और उसी प्रयाट को मोले की उसी प्रेग को कहते था आ कि उसी प्यूपरटी को लाइक को मोर्ले कि यानि पाथ से चेंज करने की जो पावर होती है तो यह क्या कर देता है यह नौर्मल की तरफ मोर देता है, यह हो जाता है यह तो इसी बंदिग पावर को ही हम क्या कहते है रफ्रिक्ति निक्स कहते हैं और इसको गवार डेप्रिसं कहते है कर रो armpit नहीं लोग beंड भाम भाम्डेट कोई दुन आध कोई यंडिफ angें यह रिलेट विलेट यंडिचरेट लिक्ति- रबेटную रेलेटे रिलेट लुड़ेटिफ टडेटि औरुरेट लूगींग्ट को हमें officer रेलेट्व र knife इंड़ीट इसको हम एक नाम से और भिजुति है कि एर को छोड़ग कर कि कि अगर है और को छोड़ करके कोई अलग मीडियम होगा तब रいき टुनिक्स का ऐन क्या करता है रिबेटू रफ्रेक्टिव इंडिक्स कहते हैं तो यह की सबात है हम क्या करते हैं कि जब कोई यार से पहले मीडियम क्या हो उसके लिए रहो एड़ से हो करके किसी दूसरे मीडियम में जाए तब उस केसेज में जो सेकंड मीडियम का रफेक्टिम इंडेक्स होगा वो कुछ अलग होगा क्यों कुछ नोकर करके को और मीडियम गांड तो इसमें और ज्यादा भेंड वह जाएगी तो इसके का मैं ऐस्का इसको हो गया तो इसकुछ दिए locks कम है मतलब जिसकी जादा है तो यही चीज़ आपको मैं समझाना चाहता हूं कि अगर एयर को छोड़ करके कोई और मीडियम हो दोनों कोई और मीडियम हो तो सेकंड मीडियम में जो बिंदिंग होगी ऐस कंपर दो फर्स्ट मीडियम जादा होगी या कम भी हो सकती है अगर दे है इसको ने करने के तरीका क्या है यों फर्स्ट मीडियम से सेकंड मीडियम है टो इ Until reverse अब चले या तो पीछे से चले हैं तब ही सॉत शहिए तब भी सहेँंगे तब्य मिरी क्रुए तब ही चलेंगे कि मोजा थे तो यह एक बीर हिंच इन लाइट यह से रेवर इंडेक्स और एसकेड करने ते यह क्या है इंदेक्स आपि अफ चैन्ड अजरे सिकिट जो ईह भुश्याawan मुशिरब एक सब्सक्राओं हुरा-स अबढ़न ज्यूंद हाँ-स जो फिərλέकर नेक्स tape अपॉ-स ज्णिर जब्सक्राइद मिस्ट को सिर्डs तो हम सेकंड मीडियम को चाहते हैं तो यह हो गया सेकंड मीडियम की बेंडिंग को कैसे करते हैं तो हम इसलिए इसको पढ़ते हैं रफेक्टिव इंडेक्स आफ यह तो इस तरीके से ना सिंबलाइज होगा क्या होगा आपके पास वह इस तरीके से भी सिंबलाइज करते हैं रिफेक्टिव इंडेक्स आफ दा लाइट रेक आ जाईए पाहले फस्ट फिर किसमें इंटर करेंगी सेकंड ऐसे इंप्लाइज करेंगा रिफेक्टिव इंडेक्स आफ यह तो इदर से चलेंगे तो हमें फस्ट मीडियम पहले लिखना पड़ेगा और जब हम राइट से लेफ्ट से राइट की तरफ चलने पड़ेंगे तो फस्ट मीडियम पहले लिखना पड़ेगा ठीक है लाइट रैसे जाए कि फस्ट से जाए कि जैसे आप सिंबलाइज करांगे वान से कमना फस्ट मीडियम पहले वाला सेकंड मीडियम चाहिए यह सेकंड मीडियम दिशे अब आपको समझ में आया होगा पॉस्ट दो वीडियो नोट डाउं बहुत इंपोर्टेंट टापिक्स है ठीक है नुमेरिकल आते रहते हैं इसको नोट कर लिजिएगा ठीक है फार्मूला हाथ सर याद रखिएगा अब हम बात करते हैं Absolute Reflective Index की बात करेंगे Absolute Reflective Index क्या चीज़ होता है Absolute Reflective Index Absolute Reflective Index यह क्या चीज़ है Absolute Reflective Index में फिर्स्ट में इस एर और वेक्टियो यह कहला था अपका Absolute Reflective Index तो अब इसको लिखना चाहते हैं कि जब पहला मीडियम आपको कंपल्सरी यह होना चाहिए सेकेंड मीडियम एनिटिंग कुछ भी हो जाए लाइट रे एर से चल करके इस दूसरे मीडियम में जाए कि दूसरे मीडियम में बेंडिंग जो होगी उसको क्या कहेंगे दूसरे मीडियम में जो बेंडिंग होगी उसको कहेंगे Absolute Reflective Index तो Absolute Reflective Index के रिफ्रेक्टिव दा वैक्यूम के अकॉर्डिंग दूसरे मीडियम में बेंडिंग कैसे होगी मरला उसका जो पाथ हो कैसे मूड़ेगा उसी को कहते है है Absolute Reflective Index तो हम लिखते हैं यहां पास ठीक है रिलेट्व का मतलब होता है जिसके आपको रिफ्रेंस में लेना चाहते हैं आपका तो हम लिखते है रहे Absolute Reflective Index को क्या रिफ्रेक्टिव इन्डेक्स आफ से केंड बीटियम विद रिस्प्रेक्ट्टो से केंड मीडियम की जगा हम अनी मीडियम दिखली जिए वो जरून ही नहीं है रिफ्रेक्ट्ट्री इन अननी मिधियम or with respect to, with respect to air or vacuum, air or vacuum with respect to air or vacuum is called absolute refractive index. ठीक है? आप index देखा पर indices भी लिख सकते हैं, वो भी चलता है. ठीक है? तो अब हमारे पास पहला मीडियम क्या होता है? अर होता है या vacuum होता है. तो भाई हम जानते हैं कि N जो होगा, वो क्या चीज़ है? Speed of light in first medium और speed of light in second medium ratio यही तो कहता है. तो first medium आपके लिए क्या है? The first medium is the air. क्योंकि हमारे लिए respect क्या? जिसके respect में बोला जाएगा, वो first medium ही कहला आएगा, यह note down कर लिजएगा मेशा. तो N is equal to किसके respect में बोला जाएगा, यह राय वक्यूं, तो first medium क्या होगा, यह राय वक्यूं, तो air यह वक्यूं में light की speed होती ही, वो C, और C की value होती 3 into 10 के पावर 8 meter per second, ठीक है? N is equal to C by V, ठीक है? और second medium में क्या? आपके पास V है, तो यह क्या हो गया? यह हो गया, आपका absolute refractive index, आप second medium, जो भी होगा medium, air की बात नहीं करेंगा, air का one होता है, ठीक है? लेकिन other का क्या होता है? वो one से जादा होता है, ठीक है? तो N is equal to C by V, यह आदर किये, यह absolute refractive index का पार्मूला है, ठीक है? अब यह absolute आ गया है बात, term समझ में आती है, तो हमारे पास questions या तो absolute में दिया जाता है, या तो किसी और respect में दिया जाता है, speed वगरा दे करके, दूसरी बात, later refractive index in terms of absolute refractive index, यह भी आपका है, भाई हमको speed नहीं पता है, हमें individual medium का refractive index दे दिया, for that, माल लेते हैं, यह जो light speed है, यहाँ पास, यह कोई denser है, इसका absolute N2 है, नाम दे दिया, इसमें N2 है, इसमें speed कितने ही होगी, V1, V2 होगी, और इसमें क्या आपके पास, यह कोई air ना, air के बाह अलावा कोई और होगा, कोई और medium है air के लावा, तो यहाँ पास आप जानते है, light की bending होगी, अगर यह जो है, rarer है, तो जाहिए से बात है, towards normal आजाएगी, अब यह air नहीं है, नहीं यह air है, तो किसमें bending हो रहे हैं, second medium में bending हो रहे हैं, किसके respect में होगे नहीं, rarer के respect में, तो हमें bending किसके निकालना, इसके निकालना ना है, तो हमार को चाहिए, reflect to index of second medium with respect to first medium, तो अब हमको पता है, कि अगर यह velocity ना दिया हो, इसके absolute दिया होगा, इसके absolute क्यों, इसका absolute, जब air के respect में निकाल होगा, तो में air के respect में bending कुछ और रही होगी, इसमें जो bending रही होगी, तो हमको पता है, वीवन अपान, वीटू कर लेते हैं, रिलेटू का सब्द क्या निकल के आया था, रिलेटू रिफ्रेक्टू इंडिक्स, यह n इसकोल टू क्या मिलेगा, इन या सेकेंड की बात कर रहे हैं, तो सेकेंड का आप सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन कर दें, वन तू, वन से टू या तू से यह, वन से टू या इधर से लिखें आप, यह तो आपका एसे हो गया, इसकोल टू, वीवन अपान, वीटू, जो यह एण वन है, और आँटू है, यह एक्टूल में क्या है, यह बिऺ बंडिंग किसके अकॉड इगा, कि ए TOP मिदियु दोनों मिदियम को दिया इंब इंडिका मतलब ये से कितना रहोगा वीवन कि निकाल लेते हैं तो हमको यहां से मिल रहे हैं यहां से हमको पता है एन वन इसको लिखते हैं सी अपान वीवन यहां से वीवन की वेलू निकल के आई यहां पास भी वीवन की वेलू क्या निकल के आएगी सी वाई न्टू क्योंकि यह भी तो एफसलूट है वीवन वीवन की वेलू मिल गई इसको ठाकर के क्या रख दी इसमें रख दी जा क्या मिलेगा वन एन टू वीवन क्या निकल के आया था वीवन क्या निकल के था सी multiply होगा आपका, ठीक है, तो कर लिजी अब, 1N2, इसको टू क्या भी लेगा, N2 by N1, means absolute reflective index के terms में, ठीक है, relative reflective to index in terms of absolute, in terms of absolute, जो related reflective index है, वो in terms of absolute, absolute क्या है, air की respect में बार बार कह रहा हूँ आपको, जब भी question में N1, N2 की बार बोले, doubling N की बात बोले का तो इसका मतलब वो क्या है, आपका absolute की ही बात कह रहा है, ठीक है, तो यहाँ पास आपका यह मिला, तो हमें क्या मिला, N1 से N2, यानि आपका जो आपके पास मिल रहा है, medium 1 से medium 2 में जा रहा है, तो इसका reflective index, in terms of absolute किता मिल रहा है, आपके पास, reflective index of the second medium, with respect to first medium, is N2 by N1, absolute N2 by N1, तो अगर इसको generally language में लिखना चाहा है, तो हम एक छोटे सब्द में लिखें, जिसका in terms of absolute, in terms of absolute, याद रखिए, आप speed के लिए formula आपको पता है, बीवान आपको बीटो कर देंगे, second वालेकर ने कर लेंगे, in terms of absolute, absolute, reflective index, absolute, then reflective index, मैं आपा थोड़ा से मैं, reflective index होगा, in terms of absolute reflective index, ठीके, in terms of absolute reflective index, relative reflective index क्याशंच काल सकते हैं, relative हमें लिखेंगे हिंदी में relative relative refractive index निकालने के लिए निकालने के लिए के लिए जिसका निकालना होता है उसका absolute उपर के तरफ होता है लिए जिसका निकालना होता है उसका absolute वाला absolute उपर की तरफ होता है और जिसका नहीं निकालना होता है जिसका नहीं निकालना होता है उसका absolute नीचे होता है ठीक है मैं इसको नरेट कर दे रहा हूं relative refractive index निकालने के लिए याद रखिए जिसका refractive index निकालना होता है उसका absolute वाला उपर होता है और जिसका नहीं निकालना होता है उसका absolute नीचे के तरफ होता है in terms of absolute या दिखिए यहां हमें second का निकालना है तो second का refractive index absolute वाला उपर के तरफ है और जिसका नहीं निकालना है यानि फर्स्ट का नहीं निकालना है तो फर्स्ट का को निकालना होता है तो फर्स्ट मीडियम की इस नहीं फर्स्ट से second में आती तो वीवन अपान वीटू करतेंगा अराम से निकल आएगे ठीक है आप इसको कल रिवाइज करके बैटके रखिएगा कॉपी और नोट बुक को अगरा सब साथ में तक हीएगा जिससे हम करते भी जाएंगे और आज समझते भी जाएंगे ठीक है पॉस्ट वीडियो और नोट डाउन